ब्रह्मा जी ने अपनी ही पुत्री के साथ शादी क्यों की? अगर आप भी जानना चाहते हैं तो चलिए आज के इस वीडियो में जानते हैं। दोस्तों, पौराणिक कथाओं के अनुसार ब्रह्मा जी की उत्पत्ति क्षीर सागर में विराजमान भगवान विष्णु की नाभि से निकले कमल के द्वारा हुई थी, इसीलिए वो स्वयंभू भी कहे जाते हैं। ब्रह्मा जी के चार मुख होने के पीछे ये कारण बताया जाता है कि जब उनकी उत्पत्ति हुई तो उन्होंने अपने चारों ओर देखा, जिस कारण उनके चार मुख हो गए। ब्रह्मा और सरस्वती की कहानी सुनने के पीछे लोग जानना चाहते हैं कि ब्रह्मा जी ने अपनी पुत्री से विवाह क्यों किया। आपको बता दें कि आज से कुछ साल पहले अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ये पोस्ट बहुत वायरल हुआ था, जिसमें बताया गया था कि ब्रह्मा जी ने अपनी ही बेटी सरस्वती से शादी की थी। आज इस वीडियो में हम आपको ब्रह्मा और सरस्वती की कहानी सुनाने जा रहे हैं। इस वीडियो को देखकर आप समझ पाएंगे कि हर जगह प्रचलित इस कथन में कितनी सच्चाई है और ब्रह्मा सरस्वती के बीच क्या संबंध है। इससे पहले आपको बता दें कि ब्रह्मा और सरस्वती की कहानी उस समय शुरू होती है जब सृष्टि की रचना हो रही थी। हिंदू ग्रंथ के मुताबिक सृष्टि की रचना ब्रह्मा जी के द्वारा दी गई है और इस ब्रह्मांड के पालनकर्ता के रूप में हम भगवान विष्णु को जानते हैं। साथ ही भगवान शंकर को सृष्टि के संहारक के रूप में जानते हैं। अब ब्रह्मा और सरस्वती की कहानी को समझने के लिए हमारी वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। प्यारे दोस्तों, ब्रह्मा और सरस्वती की कहानी शुरू करने से पहले हम लोगों के मन के सवालों को आपको बता देते हैं। एक बार आप भी देख लें कि आपके मन में भी ये सवाल थे या नहीं, कमेंट्स में ज़रूर बताना। आखिर क्यों ब्रह्मा जी ने अपनी पुत्री से विवाह किया? सरस्वती ने ब्रह्मा को श्राप क्यों दिया? ब्रह्मा और सरस्वती का संबंध क्या है? सरस्वती पत्नी या ब्रह्मा की बेटी? ब्रह्मा जी की पूजा क्यों नहीं होती है? ब्रह्मा जी की कितनी शादियां हुई हैं? चलिए जानते हैं। दोस्तों, ब्रह्मा और सरस्वती की कहानी आप सबको मालूम होगी कि हिंदू धर्म में ब्रह्मा, विष्णु और महेश को सृष्टि के निर्माता, पालक और संहारक के रूप में जाना जाता है। मगर कमाल की बात तो ये है कि आपने पृथ्वी पर विष्णु, महेश और शिव के बहुत सारे मंदिर देखे होंगे, मगर आपने कभी भगवान ब्रह्मा के मंदिर नहीं देखे होंगे। पूरे पृथ्वी में भगवान ब्रह्मा की मूर्ति केवल भारत के पुष्कर में है। कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि भगवान ब्रह्मा की पूजा ना होने का कारण माता सरस्वती से जुड़ा है। प्यारे दोस्तों, एक वायरल पोस्ट के मुताबिक भगवान ब्रह्मा ने सरस्वती से शादी की थी, जो कि उनकी बेटी थी। इस वजह से भगवान ब्रह्मा की पूजा नहीं होती है। इसे अच्छे से समझने के लिए इस प्रश्न को अंत में विस्तार से प्रस्तुत किया गया है।
आखिर क्यों ब्रह्मा जी ने अपनी पुत्री से विवाह किया? इसका प्रसंग एक वायरल पोस्ट के मुताबिक सरस्वती पुराण में भगवान brahma और माता सरस्वती के विवाह की बात लिखी हुई है। इस प्रश्न के मुताबिक जब भगवान brahma सृष्टि का निर्माण कर रहे थे तो सृष्टि के निर्माण को आगे जारी रखने के लिए ज्ञान की आवश्यकता थी। इस वजह से अपने मन में उन्होंने माता सरस्वती का निर्माण किया। सरस्वती की कोई माँ नहीं है, उनका जन्म भगवान brahma के मन से हुआ है। सरस्वती को ज्ञान की देवी के रूप में जाना जाता है। भगवान brahma ने सरस्वती के साथ साथ सृष्टि का निर्माण किया और सृष्टि के अलग अलग जीव जंतु, पहाड़, जंगल, नदी आदि का निर्माण किया। इस निर्माण प्रक्रिया के दौरान भगवान brahma माता सरस्वती के रूप से आकर्षित हो गए। माता सरस्वती ज्ञान की देवी होने के साथ साथ रूप में भी बहुत आकर्षक थी, मगर सरस्वती का जन्म brahma से हुआ है। इस वजह से जब भगवान brahma सरस्वती की तरफ मोहित हो गए तब देवलोक में उनकी बहुत निंदा हुई। हालांकि इन सब के बावजूद brahma ने सरस्वती से विवाह किया और लगभग सौ साल तक पृथ्वी पर जंगल में निवास किया। पृथ्वी पर सरस्वती के साथ brahma जब निवास कर रहे थे तब उन दोनों के जरिए मनु नाम के पुत्र का जन्म हुआ। आगे चलकर मनु की संतानें मनुष्य जाति के पनपने का कारण बनी। भगवान brahma के इस व्यवहार के कारण देवलोक में ये निश्चय किया गया कि भगवान brahma की पूजा नहीं की जाएगी। कुछ सूत्रों के मुताबिक सरस्वती पुराण में बताया गया है कि भगवान brahma ने सरस्वती को अपने मन से उत्पन्न किया था और माता सरस्वती की खूबसूरती पर मोहित हो गए थे। जब सरस्वती माता इस बात को समझ गई तब भगवान brahma की नज़र से बचने के लिए वो रूप बदलकर धरती पर आ गई, मगर ब्रह्मा जी ने हार नहीं मानी और माता सरस्वती को खोज निकाला। भगवान brahma माता सरस्वती के साथ शारीरिक संबंध बनाना चाहते थे और सरस्वती इसके लिए तैयार नहीं थी। सरस्वती ने brahma को श्राप दिया था कि धरती का निर्माण करने के बावजूद धरती पर आपकी कभी पूजा नहीं होगी। इसी वजह से भगवान brahma ने माता सरस्वती, नारद, मनु, जामवंत, सनातन, सनातन और सनत कुमार का जन्म अपने मन से किया और पृथ्वी को आगे संचालित करने के लिए धरती पर भेजा। इसमें पृथ्वी पर ज्ञान के संतुलन को बनाए रखने के लिए उन्होंने माता सरस्वती को अपने साथ रखा और साथ रहने वाली स्त्री को पत्नी का दर्जा दे दिया गया। अगर ब्रह्मांड में मौजूद हर चीज़ भगवान brahma ने की है तो बेटी हो या पत्नी, दोनों की ही रचना भगवान brahma के द्वारा संभव थी। भगवान brahma को अगर किसी के साथ विवाह करना था तो इसके लिए भी उन्हें किसी का निर्माण अपने मन से करना पड़ता और उनके मन से उत्पन्न होने के कारण उनका रिश्ता बेटी की तरह भी लगाया जाता है। हालांकि सृष्टि का निर्माण होने के बाद अलग-अलग घटनाओं के कारण brahma का विवाह पांच बार हुआ था। इस वजह से उनकी कुल पत्नियां पांच हैं, जिसमें सरस्वती, सावित्री, गायत्री, श्रद्धा और मेधा है।
जब इन दोनों का विवाह हुआ और यज्ञ में भगवान brahma गायत्री के साथ बैठकर पूजा को संपन्न कर रही थी, तभी वहां माता सावित्री आ गई और वो पूरी गतिविधि पर खूब क्रोधित हुई। उन्होंने इस क्रोध में आकर भगवान brahma को श्राप दे दिया कि धरती पर उनकी पूजा कभी नहीं की जाएगी। इसके बाद उन्होंने नारद को शादी के लिए लड़की खोजकर लाने के कारण श्राप दिया कि नारद आजीवन कुंवारे रहेंगे। जब माता सावित्री को पता चला कि ये विचार भगवान विष्णु ने प्रकट किया था तो उनके श्राप से वो भी बच नहीं पाए। माता सावित्री ने भगवान विष्णु को श्राप दिया कि वो अपनी पत्नी के वियोग में सालों तक तड़पेंगे। इसी श्राप के कारण राम अवतार में भगवान विष्णु को माता सीता से बिछड़ने का दुख भोगना पड़ा था। इसके बाद जब माता सावित्री का क्रोध कुछ कम हुआ, तब उन्होंने भगवान brahma पर दया दिखाते हुए कहा कि उनकी पूजा धरती पर केवल एक जगह इस पुष्कर में ही हो सकती है। इसके बाद भगवान brahma ने इस व्यवहार से आहत होकर वो पुष्कर के समीप रत्नागिरी नाम के पहाड़ पर चली गई और हमेशा के लिए तपस्या में लीन हो गई। आज भी रत्नागिरी पहाड़ पर माता सावित्री का मंदिर है और उसके ठीक नीचे तीन झील के बीच बसा पुष्कर का brahma मंदिर मौजूद है। इतिहासकारों के मुताबिक आचार्य शंकराचार्य के द्वारा सन 711 में यहाँ भगवान brahma की मूर्ति की स्थापना की गई थी। उससे पहले यहाँ बिना मूर्ति की पूजा होती थी। जब पूरे ब्रह्मांड में कुछ नहीं था तो brahma जी ने सृष्टि का निर्माण किया था और उसके बाद अपने मन से माता सरस्वती को बनाया था, जिसे उन्होंने हमेशा अपने साथ रखा। हमेशा brahma के साथ रहने के कारण कुछ लोग उन्हें उनकी पत्नी मानते हैं, तो भगवान brahma के मन से उत्पन्न होने के कारण उन्हें brahma जी की बेटी भी कहते हैं। brahma जी की कुल पांच शादियां हुई हैं, जिसमें सरस्वती, सावित्री, गायत्री, श्रद्धा और मेधा हैं। सरस्वती ने brahma को क्यों श्राप दिया था, इस बात का सबूत किसी भी ग्रंथ या पुराण में मौजूद नहीं है। तो ऐसे में प्यारे दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। इस वीडियो में हमने brahma और सरस्वती की कहानी के बारे में बताया है। बहुत सारे लोग इस बात पर विचार विमर्श कर रहे थे कि brahma और सरस्वती के बीच क्या संबंध है या फिर भगवान brahma ने अपनी ही बेटी से विवाह क्यों किया था। तो इन सभी सवालों का जवाब आज की वीडियो में दे दिया गया है। ऐसे में अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।